eye india को सबसे पहले मैं बधाई देना चाहता हूँ, शुभकामनाएँ देना चाहता हूँ और मुझे उम्मीद है आज के समय पर ये प्लेटफॉर्म सच्ची खबर और समय पर खबर लोगों को पहुँचाएगी। वहीं जो सच्चाई के साथ पहुँचाया जा सकता है, क्योंकि बहुत सारे सवाल आज media पर उठ रहे हैं। media की सबसे बड़ा सवाल क्रेडिबिलिटी का है और मुझे उम्मीद है eye india चैनल आपका क्रेडिबिलिटी के साथ ईमानदारी से सच्ची खबरें जनता तक पहुंचाएगी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं eye india और मैं हूँ पंकज सिंह गौर। 22 में बाइस्किल, जी हाँ, समाजवादी पार्टी का यह नारा है और इसको लेकर समाजवादी पार्टी के नेता कार्यकर्ता प्रचार प्रसार भी कर रहे हैं। लेकिन 22 से पहले उस साइकिल पर कौन बैठेगा, इसको लेकर धीरे-धीरे जंग तेज हो चली है। सीतापुर सदर विधानसभा क्षेत्र में यह जंग इसलिए महत्वपूर्ण बनती जा रही है क्योंकि यहाँ पर चार बार विधायक रहे राधेश्याम जायसवाल पुनः एक बार समाजवादी पार्टी से प्रत्याशी बनने की जोड़ तोड़ कर रहे हैं, क्योंकि उनके सामने उनको हराने वाले भारतीय जनता पार्टी के विधायक रहे राकेश राठौर सामने आ गए हैं। हाल ही में राकेश राठौर को समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने उन्हें पार्टी में शामिल कर लिया है और शामिल होने के बाद बुधवार को राकेश राठौर पहली बार पार्टी के जिला कार्यालय में पहुंचे। वहां पर पहले से एक नियोजित कार्यक्रम था, शिक्षक सभा, जो समाजवादी पार्टी के ही प्रदेश अध्यक्ष वहां पर आए हुए थे, लेकिन वहां पर राकेश राठौर और उनके समर्थकों के अलावा राधेश्याम जायसवाल गुट जो था वो वहां नहीं पहुंचा। और आज अब से कुछ ही देर पहले राधेश्याम जायसवाल ने कई गाड़ियों को झंडी दिखाकर रवाना किया। उन गाड़ियों की होर्डिंग्स को देखकर यह बताया गया है या यह अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि प्रत्याशी बनने की होड़ मची हुई है और राधेश्याम जायसवाल ने बाकायदा अपने को उस पर प्रत्याशी घोषित करते हुए होर्डिंग्स लगाई है कि सीतापुर सदर से 146 से यानी कि राधेश्याम जायसवाल समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी।
सपा की नीतियों और रीतियों को और योजनाओं को गांव-गांव तक पहुंचाने के लिए कई वाहनों को राधेश्याम जायसवाल ने रवाना किया है और उस पर उन्होंने अपने को प्रत्याशी समाजवादी पार्टी का लिखा हुआ है। तो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अभी हालांकि समाजवादी पार्टी की ओर से कोई घोषणा नहीं की गई है, लेकिन वो मुतमईन हैं कि उन्हें ही पार्टी प्रत्याशी बनाएगी। यह अलग बात है कि उनके धुर विरोधी बन चुके राकेश राठौर भी समाजवादी पार्टी में आ चुके हैं और उन्होंने पार्टी कार्यालय में पहुंचकर कहीं न कहीं ये जता दिया है कि वह भी टिकट पाने की उम्मीदों का दिया जलाए हुए हैं। बीच में यह भी चर्चा थी कि राकेश राठौर को गैर जनपद से लड़ाया जा सकता है, लेकिन जिस तरह उनके द्वारा बैठकें की जा रही हैं नगर विधानसभा क्षेत्र में, इसके अलावा पार्टी कार्यालय में वो पहुंचे हैं, उससे कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि उनके द्वारा भी सीतापुर से समाजवादी पार्टी से ही टिकट पाने की पूरी चाहत रखी गई हुई है। फिलहाल आगे क्या कुछ होता है यह भी हम आपको बताएंगे, लेकिन आज जिस तरीके से अपने कार्यालय से राधेश्याम जायसवाल ने कई वाहनों को झंडी दिखा करके रवाना किया है और गांव-गांव तक यह बताने का प्रयास किया है कि समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार वही हैं, उन्होंने बाकायदा होर्डिंग्स में लिख भी रखा है और इस बीच सपा की नीतियों और योजनाओं का प्रसार प्रसार भी ये वाहन कर रहे हैं। साथ ही यह भी अपील कर रहे हैं कि एक बार पुनः अखिलेश यादव को मुख्यमंत्री बनाना है, यानी 22 में बाइस्किल लानी है। तो इस तरीके से 22 में बाइस्किल को लेकर के समाजवादी पार्टी में कार्यक्रम तो जरूर चल रहे हैं, लेकिन इसके अलावा जो कार्यक्रम तेज हो चले हैं वो इसी तरीके के कार्यक्रम जहां टिकट को लेकर मारामारी मची हुई है, यानी कि आपस में ही जंग अब तेज हो चली है और ये जंग आने वाले दिनों में और भी तेज होने की पूरी उम्मीद है। सदर विधानसभा क्षेत्र ही नहीं, सिधौली में भी यही हालात हैं। अगर सिधौली की बात करें तो वहां पर भी मनीष रावत जो पूर्व विधायक है समाजवादी पार्टी से, वो लगातार साइकिल रैली निकाल रहे हैं और अपने आप को वो प्रत्याशी एक समान वहां पर घोषित किए हुए हैं। उनके पक्ष में खुलकर पूर्व सांसद सुशीला सरोज बाकायदा लगी हुई हैं। यही नहीं, उनके द्वारा एक कड़ा बयान भी जारी किया गया था। इसके बाद वहां से जो बसपा के बागी विधायक थे डॉक्टर हरगोविंद भार्गव, वो भी अब समाजवादी पार्टी में शामिल हो चुके हैं। उसके बाद जाहिर तौर पर वह भी खुद को समाजवादी पार्टी से प्रत्याशी बनने की चाहत रखे हुए हैं। तो लिहाजा यहाँ भी सिधौली में भी आने वाले दिनों में समाजवादी पार्टी से टिकट पाने को लेकर जंग तेज हो सकती है और इस पर विपक्षी दलों की नज़रें गड़ी हुई हैं, खासकर भारतीय जनता पार्टी की। वो इनकी काट तलाश रही है, कैसे इन धुरंधरों को, कैसे इन दिग्गजों की काट निकाली जाए। भाजपा में बैठकों का दौर जारी है। उनके यहाँ तमाम अनुषांगिक संगठन हैं, संघ है, पार्टी के पदाधिकारी हैं और राष्ट्रीय और प्रदेश स्तर के नेता एक एक गतिविधि पर नज़र गड़ाए हुए हैं कि कैसे इनको डिफीट देना है, कैसे इनको मात देनी है। इसको लेकर भी जंग एक समान छिड़ चुकी है। तो इससे संबंधित जैसे ही कोई नया पहलू आता है, हम आपको सबसे पहले सबसे सटीक तरीके से, सबसे विश्वसनीय तरीके से बताएंगे। फिलहाल के लिए हम छोड़ जाते हैं आपको जो राधेश्याम जायसवाल ने वाहनों को रवाना किया है, जो सपा की नीतियों, रीतियों, योजनाओं का प्रचार कर रहे हैं, अखिलेश यादव को पुनः मुख्यमंत्री बनाने की अपील कर रहे हैं। उन वाहनों को देखिए जिस पर राधेश्याम जायसवाल ने स्वयं को प्रत्याशी सदर विधानसभा क्षेत्र से लिख रखा गया हुआ है।